लगभग साढ़े छः करोड़ साल पहले पृथ्वी पर 10 किलोमीटर व्यास वाला छोटा तारा गिरने से पृथ्वी पर डायनासोर का खात्मा हो गया था। सोचो, अगर डायनासोर का खात्मा नहीं हुआ होता तो क्या होता? कमेंट में ज़रूर बताना आप लोग। आज पृथ्वी पर जीवन कैसा होता अगर डायनासोर खत्म नहीं हुए होते तो आज पृथ्वी पर नई प्रजाति देखने को क्या हमें मिलती? नहीं, नई प्रजाति हमें देखने को नहीं मिलती। अर्थात शेर, बाघ, बिल्ली, घोड़ा, ऊंट आदि जैसे कई स्तनधारी जो जीव हैं उनका अस्तित्व ही नहीं होता। उनमें मनुष्य भी शामिल है। कहने का यह मतलब है कि मनुष्य का अस्तित्व भी नहीं होता। अर्थात जो आज की दुनिया हम सब देख रहे हैं वो नहीं होती। तो दोस्तों, धरती पर डायनासोर का अंत कैसे हुआ, वह इंसान की उत्पत्ति कैसे हुई, आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि समय-समय पर आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक समय था जब हमारी दुनिया में डायनासोर का राज था। डायनासोर ने करीब 14 करोड़ सालों तक इस धरती पर राज किया। आज से करीब साढ़े छह करोड़ साल पहले अचानक से डायनासोर का अंत हो गया। कारण था एक छोटा सा धूमकेतु यानी कि एस्टेरॉयड जो बहुत दूर से अंतरिक्ष से आ रहा था। लगभग 40 किलोमीटर बड़ा यह एस्टेरॉयड बहुत ही तेजी से भारत पृथ्वी की ओर आ रहा था और पृथ्वी के वातावरण में घुसते ही यह आग के गोले में बदल गया और मैक्सिको की खाड़ी के पास जमीन से टकराया। वह भयानक विस्फोट हुआ। यह विस्फोट 10 हाइड्रोजन बम के विस्फोट के बराबर था। यह विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि करीब 180 किलोमीटर चौड़ा व 20 किलोमीटर गहरा गड्ढा पृथ्वी में हो गया। कुछ ही समय में भूकंप आने लगे, सुनामी भी आने लगी, सभी सक्रिय ज्वालामुखी बाहर आ गए, जिससे डायनासोर और कई जीवों का विनाश हो गया। जो मेटल पृथ्वी के अंतरिक्ष में इस विस्फोट की वजह से चले गए थे, ऊपर की तरफ चले गए थे हवा में, वो ग्रेविटी के कारण यानी पृथ्वी की ग्रेविटी के कारण आग के गोले बनकर पृथ्वी पर बरसने लगे, जिससे जो उड़ने वाले डायनासोर थे और जो भी हवा में उड़ने वाले जीव जंतु थे वो खत्म हो गए।
पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगा। पृथ्वी का तापमान बढ़ने से हजारों मील दूर जीव भी जो थे वो मरने लगे। धरती की लगभग नब्बे प्रतिशत प्रजाति लुप्त हो गई। वहीं वो जीव जिंदा रहे जिनका वजन 25 किलोग्राम से कम था, क्योंकि वो जमीन के अंदर भी एडजस्ट कर पा रहे थे और वनस्पति के नष्ट होने के कारण, पेड़ पौधों के नष्ट होने के कारण बड़े जीव जंतु तो मर चुके थे। कुछ मैमल्स यानी स्तनधारी जीव गर्मी से बचने के लिए जमीन के अंदर रहने लगे थे। धीरे धीरे धरती का तापमान सामान्य होने लगा और फिर से नए पेड़ पौधे उगने लगे। धरती पर जो जीव बचे थे उनसे अलग-अलग प्रजाति की उत्पत्ति हुई। उनमें से कई सारे जीवों के हाथ पैर जो हमारी तरह ही थे और इस तरह से धीरे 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 मनुष्य की उत्पत्ति हुई। हिमालय पर्वत के निर्माण के बाद मौसम का पैटर्न बदलने लगा और नदियों का निर्माण हुआ। घास के मैदान बढ़ने लगे और मैदान में रहने वाले जीवों का भी विकास होने लगा, जिसमें आज का मनुष्य भी शामिल है। तो दोस्तों, हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी? क्या आप कुछ और कारण भी जानते हैं डायनासोर के खत्म होने का और मनुष्य की उत्पत्ति का? तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। तब तक के लिए अलविदा। नई वीडियो, नई रोचक ऐसी ही बात मैं आपके लिए फिर लेकर आऊँगी अपनी अगली वीडियो में।